भाई लोग सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देख सकते हो मैं अपना Bajaj finserv का emi card यहाँ पर यूज करके जैसे ही यहाँ पर ऑनलाइन शॉपिंग करने जा रहा हूँ, मैं यहाँ पर ओटीपी डाल के सबमिट करता हूँ तो आप लोग देख सकते हो हमारा ऑर्डर यहाँ पर नहीं होगा, ऑर्डर यहाँ पर कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पर लिख के आ जाएगा, देख सकते हो ट्रांजैक्शन डिक्लाइन हो चुका है और यहाँ पर लिख के आ जाएगा your EMI network card is not eligible for online transaction. आप लोग देख सकते हो, मैं आपको मैसेज दिखाता हूँ। तो ऐसा क्यों हो रहा है, आप अपने emi card से ऑनलाइन शॉपिंग क्यों नहीं कर पा रहे हो, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, इसका सॉल्यूशन बताऊंगा। तो अगर आपके साथ ऐसी कोई दिक्कत हो रही है तो ये वीडियो आप जो है पूरा देख लेना, साथ में आप हमारे चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना और साथ में आप अपना बजाज का ऐप यहाँ पर अपडेट करके ओपन कर लेना, ठीक है। अब भाई लोग बजाज का ऐप ओपन करने के बाद आप एक काम करना, emi card वाले ऑप्शन पे टैप करना, आपका बजाज का emi card यहाँ पर ओपन हो जाएगा। देख सकते हो हमारा emi card यहाँ पर आ चुका है। हमारे emi card पे हमको टोटल यहाँ पर एक लाख पच्चीस हजार रुपए की लिमिट यहाँ पर मिली हुई है, लेकिन हमारे emi card से ऑनलाइन यहाँ पर ट्रांजेक्शन नहीं हो रहा है, ट्रांजेक्शन डिक्लाइन हो जा रहा है। इसके लिए आपको क्या करना होगा, नीचे आना होगा, इसको चेक करना होगा कि आपके emi card पे ऑनलाइन ट्रांजैक्शन यहाँ पर इनेबल है कि नहीं है। आप लोग देख सकते हो हमारे पे यहाँ पर इनेबल है, तभी हमारा यहाँ पर ऑनलाइन ट्रांजैक्शन डिक्लाइन हो जा रहा है। तो अगर आपके साथ ऐसा हो रहा होगा तो आपको एक काम करना होगा, पहली शॉपिंग आपको ऑफलाइन जो है शॉप से करना होगा, दुकान से करना होगा, तब जाके कार्ड से आप जो है ऑनलाइन शॉपिंग कर पाओगे। इसके लिए आप एक काम करना, ऊपर चले आना, यहाँ पर आपको मिल जाएगा कौन कौन से शॉप पे आप जो है जाके bajaj emi card से शॉपिंग कर सकते हो, शॉप का नाम आपको यहाँ पर मिल जाएगा। इसके लिए नीचे चले आना, यहाँ पर आपके आसपास जो दुकान होगा जिसपे आपका emi card यहाँ पर एलिजिबल होगा वहां पर आप जो है चले जाना, ठीक है। और पहला ट्रांजैक्शन वहां से कर लेना, फिर आपका emi card यहां पर इनेबल हो जाएगा ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करने के लिए। आई होप आप जान गए होंगे। अगर आपको वीडियो जो है पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, साथ में इस वीडियो को आगे शेयर कर देना, ठीक है।